सुप्रभात बच्चों, आज हम एक नया पाठ पढ़ेंगे। पाठ है बारह, पाठ का नाम है दुमदुमा गांव के बच्चे। पहले पाठ का परिचय देखते हैं। बच्चों में अपार क्षमता होती है, उनमें स्वयं कुछ करने की लगन पैदा करना आवश्यक है। प्रस्तुत कहानी में दुमदुमा गांव के लोगों की परेशानी को दूर करने के लिए बच्चे कैसे कदम उठाते हैं, उसका निरूपण किया है। बच्चे इस कहानी से प्रेरित होकर कक्षा, विद्यालय और गांव की समस्या का हल ढूंढने में जागरूक होने तथा कार्य भी करेंगे करेंगे। इस कहानी से प्रेरणा लेके बच्चे स्कूलों में, क्लासों में और गांवों में अप, गांवों की समस्या का हल निकालने का प्रयास करेंगे और इससे संबंधित कार्य करेंगे। तो पाठ शुरू करने से पहले कुछ कठिन पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों के अर्थों को देख लेते हैं। पानी, जल या नीर, कमी, कमी का मतलब अभाव, परेशान, दुखी, तरकीब, युक्ति, प्रार्थना, उपासना, विनती, तसला, कटोरे के आकार का एक बड़ा पात्र, मक्का, मकई, धान, चावल। तो चलिए बच्चों, अब कहानी को शुरू करते हैं। यह दुमदुमा गांव है। यहाँ हमेशा पानी की कमी रहती थी। खेत सूख जाते, लोग परेशान रहते, पर कोई उपाय नहीं कर पाते थे। बच्चे पानी में खेलना चाहते, तैरना चाहते, पर कहाँ। एक दिन बच्चे खेत के मैदान में इकट्ठा हुए। उन्होंने पानी की कमी दूर करने की सोची। मैं बादलों से प्रार्थना करूंगा, रोज बरसो, बिल्लू बोला। बादल रोज कैसे बरस सकते हैं, महिमा बोली।
तब फिर क्या हो, सब सोचने लगे, क्यों न एक बड़ा सा गड्ढा खोदें जिसमें बारिश का खूब सारा पानी भर जाए। रजिया बोली, हाँ हाँ यही ठीक है, सारे बच्चे बोले। फिर बच्चे लाए फावड़े, कढ़ाई, कुदाले और तसले। वे ज़मीन खोदते रहे, मिट्टी धो, ढोते रहे, बाहर फेंकते रहे। बच्चों को काम करते हुए गाँव वालों ने देखा। वे भी बच्चों के साथ काम करने में जुट गए। इस तरह बना एक बड़ा सा तालाब। बरसात में उस तालाब में पानी भरा। पानी से खेतों की सिंचाई हुई। खेतों में मक्का और धान लहलहाए। लोग खुश हुए और बच्चे पानी में छपाछप खूब नहाए। तो बच्चों, देखा इस गाँव के बच्चों ने कैसे अपनी समस्या का हल निकाला। आशा है आपको ये कहानी ज़रूर प्रेरणा देगी। धन्यवाद बच्चों।